हाई गाईज वेलकम बैक टूम आवर चैनल इस वीडियो में एक मित है जो कि लोग सोचते हैं कि रैबिट पानी नहीं पीते हैं यह बिल्कुल गलत है रैबिट पानी पीते हैं और बहुत अच्छी तरीके से पीते हैं जब उन्हें प्यास लगती हैं वो पानी पीते हैं कि वेजीटेबल वेजीटेबल ही खाता रहेगा हरी सब्जिया खाया तो वो पानी नहीं पीएगा और दूसरी बात यह जब वो थोड़ा बिमार रहेगा या फिर उसे मतलब इंटरली कोई ना कोई दिक्कत होगी तभी वो पानी नहीं पीएगा जो रैबिट अच्छे से ह खाते हैं वो पानी पीते है एक च्ष्टे पकी की तरह पानी पिते हैं लेकिन डेबिट्स पानी पीते हैं आप देख रहे हो वीडियो में घैक पाने पी रहा है प्रॉपर अच्छे से पानी पी रहा है घाइ पानी रखे रहे जहां आपका रैबिट बैठता है वहां पे या फिर जहां वो हे खाता है वहां पे रखे रहे जहां भी उसका मन करेगा दो तीन बाउल अलग अलग रखे रहेंगे वह जरूर पाने पीएगा गाईज अगर आपका रैबिट पानी नहीं पीता है तो बहुत स को सूसू से थोड़ी स्मेल भी आएगी कि वो इसका मतलब की अच्छे से डायजेश्ट्री सिस्टम काम नहीं करेगा मतलब की अच्छा रैबिट हेल्दी नहीं रहेगा गाईज रैबिट पानी पीते हैं आप हो जितना हो सके हम अपनी वीडियो में बार बार आपसे कहते हैं आप अपने रैबिट को हे दीजे अगर आप उन्हें सब्जियों एक टाइम देते हैं दो टा या फिलिविनिंग में देते हैं तो चलता है लेकि दिन भर सब्जियों पर मत रखिए क्योंकि अगर आप उन्हें सब्जियों पर ही रखेंगे उनको प्रॉपर हे नहीं तो उनके जो तीत होते हैं वो lifelong बढ़ते रहते हैं इतने बड़े हो जाएंगे कि उनका सीजर ऑपरेशन भी करवाना पड़ेगा उनके तीत का काफी दिक्कत हो जाएगी वो बाहर निकल आएंगे गाईज तो उन्हें हे दीजिए और सकेंड जैसे कि आप सामने देख रहे हैं क्यों हे खा रहा है अगर छोटे रैबिट बनी है तो उनके लिए बहुत जरूरी होती है alfa-alfa है क्योंकि उसमें वो प्रोटीन मिल जाता है जो उनके हेल्थ के लिए उनके ग्रो के लिए उनकी हेर के लि दीजिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक कर बाई बाई अपने रैबिट का भी ख्याब रखे गाईज